तो हमने भी डिसक्स किया एलेक्ट्रिक फ्लक्स की कैलकुलेशन कैसे होती है E ds cos theta से होती है अब question ही है कि हम flux calculate कर क्यों रहे हैं हम क्यों निकाल रहे हैं देखो एक तो lines imaginary है lines दिखती ही नहीं उपर से कहते हैं उसको count भी कर लो count कहा से कर ले फ्लक्स भी imaginary है यह कौन सा कुछ निकलने वाला है जब lines ही नहीं है तो count क्या करोगे पर क्योंकि जब imaginary lines है तो imagination भी उसे count भी कर देंगे तो flux calculate कर क्यों रहे है flux इसलिए calculate कर रहे है क्योंकि हमें point charge की वज़े से E निकालना बहुत असारी से आता है रिंग की वज़े से भी चलो बहुत बड़ी integration नहीं है हमने देखा E हमने निकाल लिया डिस्क का हमने नहीं किया फिर उसी तरीके से अगर line charge है तो हमने नहीं किया line charge की integration काफी बड़ी थी काफी टिग्णोमेंटर उसी तरीके से अगर मान लो मैं आपको एक charge sphere दूँ और बोलो कि इसकी वज़े E निकालो तो आप कैसे करोगे एक charge sphere और वो भी volume by distribution of charge है जिसमें volume में volume है तो उसके अंदर क्या करोगे आप कैसे integration करोगे 3D bodies के लिए बहुत मुश्किल है आप shell की वज़े से E निकालना चाहते हो आप suppose एक sheet है एक sheet की वज़े से E निकालना चाहते हो तो बड़ी complex integration हो जाएंगी flux का concept आपको बहुत असानी से E की value निकालके देगा इन सभी figures का E flux निकालके देगा आपको इसलिए हम flux को study कर रहे हैं ताकि हम complex integration को ना use करते हुए यह shortcut को use करें right क्या है point clear है झालके जाएंगी तो अब एक scientist था जिसका नाम था Gauss Gauss कहता है कि ठीक है आपको flux निकालना आ गया E ds Gauss Theta आप निकाल लो किसी body car निकाल सकते हो कोई problem नहीं Gauss कहता है कि अगर आपके पास close surface है एक close surface है जैसे जैसे कोई भी arbitrary body जो बंद है इसे close surface तो Gauss कहता है कि कोई भी close surface ले लो open मत ले ना open पर यह theorem चलती नहीं है तो कोई भी close surface ले लो चलो यह ले लो इसके अंदर q charge लो जहां मरजी रख लो q charge तो q charge electric lines of force q charge से ऐसे निकलेंगी तो q charge कहीं पर भी रखतो तो वो q charge lines electric lines of force जाएंगी तो इस area को perpendicularly cross भी करेंगी तो इसको कुछ flux होगा तो gauss कहता है कि आप बस मुझे यह बताओ कि close body के अंदर कितना charge है क्यों charge है इसको सिर्फ epsilon naught से divide कर दो पूरी body का total flux हा जाएगा body जाए जैसे मरजी shape की हो arbitrary हो q go q boy door कुछ भी shape की ले लो बस यह बताओ उसके अंदर कितना charge है उसको epsilon naught से divide कर दो कोई integration करने की जुड़त नहीं है उस body का total flux का जाएगा यह यह gauss theorem हमें shortcut बताती है how to calculate the value of flux ठीक है तो gauss theorem की statement है it states that electric flux linked with a given closed surface तो underline करने क्या closed surface is equal to 1 by epsilon naught times total charge enclosed in it तो यह closed body के लिए लगेगी तो हमारे पास flux निकालने के दो तरीके है e.ds की integration तो ही है closed integration कर लेना यहाँ पे वो तो ही है यह तो किसी भी body के लिए चलती है open close को चक्कर ही नहीं है लेकिन यह formula सिरफ और सिरफ closed surface के लिए चलता है तो total flux अगर सीधा निकालने तो आप सीधा इस तरीके से निकाल सकते हैं तो क्या यह point यहां तक clear है ठीक अब इसके अंदर इसका proof है तो गॉस्ने का ठीक है आप इसका proof देखें मैं आपको proof करके दिखाऊंगा और आपने पूछा कि वह close body के अंदर चार्ज कहा रहें center पे नहीं वह का जहां मर जी रख दो तो भी आज़सर सेम ही आएगा center पे रखो ना रखो बस close body के अंदर चार्ज होना चाहिए तो गॉस्ने इसको proof करके दिखाया गॉस्ने कैसे proof करके दिखाया उसने एक sphere लिया उस sphere के center पे q charge लिया r distance का r radius का sphere है तो जब उसने q लिया तो r distance दूर उसने इसका एक surface area ले लिया तो r distance दूर एक sphere के ऊपर एक छोटा surface area ले लिया उस surface area को किससे represent किया पाए ds अब जो area vector होता है that is always perpendicular to the surface तो area vector perpendicular outside ले लिया उसने और जहां पर उसने ये surface लिया वहां पर उसने e की value निकाल ली e की value के लिए यहां imagine करना है plus 1 charge है तो q plus 1 को repel करेगा 1 by 4 by epsilon not q by r square तो e भी कहां होगा भार होगा तो उसने कहा कि जहां पर आपने e निकालना है जहां आपने e निकालना है वहां पर आपने क्या लिया एक surface area ले लिया small surface तो इस surface area या small surface का नाम है Gaussian surface ताकि लोग उसे याद रखेंगे अब Gaussian गॉस याद रखोगे तो Gaussian surface वह imaginary या real surface है imaginary भी हो सकता है जहां पर आप e की value को निकालना चाहते हैं वह Gaussian surface है जैसे q distance से r distance दूर surface के ऊपर e निकालना चाहता हूं तो यह इसकी Gaussian surface है तो ऐसी अगर मैं यहां निकालना चाहता हूं यह complete Gaussian surface है यह simple छोटी Gaussian surface है तो यह चीज clear है, तो उसमें का ठीक है, आप flux निकालना अच्छा तो यह फेर का, आप अपने तरीके से निकालो, मेरा तरीका छोड़ दो, flux निकालो, तो हम कैसे निकालेंगे, पहले इस small surface area का flux निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, E ds cos 0, क्योंकि E or ds में angle तो 0 है, तो small flux को कि इसे represent करेंगे, d phi, तो d phi क्या हो गया, E dot ds, E ds cos 0, तो यह small flux आ गया, total flux के लिए, दोनों की क्या की closed, integration, जब closed integration की, तो integration of ds क्या आया, अब जो integration of ds में area, ds, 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 sबको मिला लेंगे, तो क्या आएगा, आपके पास 4 pi r square, तो यहाँ पर क्या आ गया, 4 pi r square, यह flux आ गया, और E r distance पे कितना निकाला हमने, 1 by 4 pi epsilon not q by r square, तो यहाँ पर हमने value को put किया, solve किया, तो answer gauss theorem का वही आया, q by epsilon not, तो gauss theorem ने क्या किया, gauss theorem ने इसे proof कर दिया, कि आपके पास अगर कोई q charge इसके अंदर पड़ा हुए, तो total flux, आप integration से भी निकाल सकते हैं, लेकिन कि दिखें कि close body के अंदर कितना charge है q, उसको epsilon not से divide कर दें, उस body का क्या जाएगा, total flux आजाएगा, तो क्या यह point clear है, तो यह state and proof gauss theorem आती है, तो यह आपने इसमें करना है, और इसके अंदर जो gaussian surface है, positive charge के आसपास, gaussian surface है, negative charge, अगर positive charge पड़ा है, lines बाहर आ रही है, negative charge lines अं question एक और है, gauss theorem के अंदर कई लोग कहेंगे कि आपने sir यहाँ पर जानके एक sphere लिए है, क्यों लिए है, ताकि आपको पता था कि sphere का area 4 pi r square है, और आप यहाँ पुट करके 4 pi से 4 pi cancel करके r square r square cancel करके answer असानी से निकाल सकते हो, जबकि gauss theorem ने कहा था कि कोई भी body ले लेना, चल 2 pi r square, आई री सकता, तो आपका answer कैसे आएगा, तो gauss ने arbitrary body पे भी यह काम करके दिखाया, तो gauss ने qvoid पे भी करके दिखाया, वो हमने नी करना, ncrt के अंदर सिरफ यह body है, पर अगर आप करना चाहते हैं, तो जादा बड़ा काम नहीं है, 15 minute का काम है, इसके लिए सीखना हर तरफ से 4 pi होता है, तो solid angle सिखाया जाता है, उसके बाद solid angle से इसका proof किसी भी body के लिए arbitrary किया जा सकता है, इसके लिए मैं आपको वीडियो दूँगा 15 minute का optional है, तो यह आपके paper के अंदर यह proof, ncrt proof हाता है, वो आपका optional है, जादा books, किसी book में given भी नहीं है, बहुत कम given है रखिया उसमें, तो या तो flux का पूरा track ऐसे ही चलने तो, end में आपको brief में बता दूगा solid angle क्या होता है, और इसका proof भी brief में बता दूगा कि हमने इसके कैसे किया for arbitrary body, अभी requirement में है, ठीक, तो क्या यह point clear है, तो हमने क्या किया, Gauss theorem की state and proof किया, अब हमारे पास flux निकालने के दो तरीकी है, पहला तरीका e.ds है, और दूसरा तरीका अगर body closed है, तो q है epsilon 0 है, ठीक हो गया, अब जैसे यह कुछ figures है, इन figures में यह आपके पास q charge है close body में, तो lines कहां आ रही है, बाहर की तरफ आ रही है, तो इसने क्या लिखा, this is outward flux, बाहर आने का flux, outward flux है, अगर मान लो य एक body है, जिसमें दो positive charge है, तो ज़्यादा lines बहार आएंगी, ज़्यादा outward flux, अगर आपके पास एक negative charge है, तो lines इसमें enter करेंगी, तो inward flux, entry करने का flux, थीक हां तक, यह inward flux, अगर दो negative charge है, तो ज़्यादा lines एंटर करेंगी, तो ज़्यादा flux, inward flux स्यादा होगा, अगर एक positive or negative equal charges तो positive charge lines को बाहर भेज रहे, negative charge उतनी ही lines को enter कर रहे, तो outward और inward flux आपस में cancel हो जाएगा और net flux आउसर पता है क्या आएगा, 0, क्योंकि flux तब count होता है, जब line ने एक बार उसको cross कर दिया, या तो जाते हुए या आते हुए, अगर line cross कर रही है, एक बार enter कर रही है और एक बार exit कर रही है, तो फिर net flux उसका 0 मना जाएगा, ठीक, तो इस case में, यह आपके पास मालो एक sheet है, आगे body पड़ी हुई है, जैसे मालो यह board है, board एक charge body है, sheet है, मैं एक body हूँ, line निकलती है, मेरे body में enter करती है और बार से निकल जाती है, तो मेरा flux 0 है, क्योंकि जो line enter कर रही है, वही line बाहर निकल गी body में से, तो inward flux आया, उतना ही, outward आ गया, तो net 0, तो question आता है paper में, कि inward flux अगर 5 1 है, outward flux अगर 5 2 है, तो net flux क्या है, invert flux जो है, वह positive है, outward flux इसमें negative है, तो दोनों का subtraction, 5 1 minus 5 2, कुछ ऐसे करना है, तो point समझ में आ रहे है, minus करना है, अगर बराबर lines आ रही है, बराबर बाहर निकल रही है, फिर 0 करना है, तो अगर flux different है, 5 1, 5 2, तो subtraction करना है, क्या है point clear है यहां तक, ठीक, तो यह आपका electric flux है, और ghost theorem है,